Hello students, welcome to Narayana Learning Institute. Narayana Learning Institute ही आपका एग्जाम साथी है। तो साथियों, आज मैं आप सभी के सामने आ चुका हूं प्रतिदर्श प्रश्न पत्र 2021-22 का। ये है ऑफिशियल यूपीएमएसपी यानी कि उत्तर प्रदेश शिक्षा परिषद के द्वारा निकाला गया प्रश्न पत्र है। ठीक है, प्रतिदर्श प्रश्न पत्र यानी कि जिसे इंग्लिश में आप सभी लोग मॉडल पेपर के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो यह है कक्षा बारह विषय सामान्य हिंदी वालों के लिए। आज की ये वीडियो कक्षा बारह विषय सामान्य हिंदी वालों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज मैं आप सभी को वो तरीका बताने जा रहा हूँ कि आप हिंदी में हंड्रेड मार्क कैसे गेन कर सकते हैं। ठीक है, हंड्रेड मार्क कैसे गेन करेंगे। ओके, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखना ताकि आपको पूरा प्रोसेस समझ में आ जाए। ठीक है, और मैं जितने भी इसमें प्रश्न हैं उनका उत्तर भी बताने वाला हूँ इस वीडियो में। ठीक है, तो अगर अभी तक आपने Narayana Learning Institute के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इसी तरीके के जो अमेजिंग और इंटरेस्टिंग और ना जाने क्या-क्या जो है बोर्ड परीक्षा के से रिलेटेड इस पर अपलोड किया जाता है, ताकि आप सभी को सहायता मिल सके पढ़ने लिखने में। ओके, तो चलिए इसके बारे में, मॉडल पेपर के बारे में पूरी जानकारी देता हूँ हल के साथ में। जब आप सभी बोर्ड एग्जाम देने जाएंगे तो आप सभी को जो प्रश्न पत्र मिलेगा तो वहाँ पर आपको समय दिया जाएगा तीन घंटा पंद्रह मिनट और पूर्णांक होगा हंड्रेड मार्क का। ओके, तो इसी में तीन घंटा पंद्रह मिनट में आपको हंड्रेड मार्क का आंसर लिखना है। ओके, तो चलिए खंड का से शुरुआत करते हैं। तो प्रश्न नंबर एक है कि शिक्षा का उद्देश्य निबंध के लेखक कौन है। ओके, शिक्षा का निबंध लिखा है संपूर्णानंद जी ने, इससे आपको एक नंबर मिलेगा। दूसरा प्रश्न है लल्लू लाल की रचना है। लल्लू लाल की जो रचना है वो है प्रेम सागर, जिससे आपको एक नंबर मिलेगा। पर्दा कहानी के जो लेखक हैं वो हैं यशपाल, जिससे भी आपको एक नंबर मिलेगा। और आगे चलते हैं, आवारा मसीहा के रचनाकार हैं वो हैं विष्णु प्रभाकर, जिससे आप सभी को मिलेगा एक नंबर। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक नंबर मिलेगा। और बाण भट्ट की आत्मकथा के लेखक हैं, बाण भट्ट की जो आत्मकथा लिखी है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने, जिससे भी आपको एक ही नंबर मिलेगा। यानी कि जो जितने भी इस तरीके के जो हैं रचनाओं से संबंधित हैं, लेखकों से संबंधित हैं, उनसे आप सभी को एक नंबर मिलेगा। तो अभी तक आपने एक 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 करके नंबर गेन किए हैं। अब आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर दो की तरफ। तो दूसरा प्रश्न है कामायनी किस युग की रचना है। कामायनी को लिखा है जयशंकर प्रसाद जी ने, यह है छायावादी युग की रचना, जिससे आपको एक नंबर मिल गए। ये मैं आपको जितने भी ये क्वेश्चन बता रहा हूँ, इसके पहले मैंने एक हज़ार, एक हज़ार plus V V I M C Qs वाली वीडियो में हमने इस सारे क्वेश्चन को शेयर किया है उसके उत्तर के साथ में। ओके, तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो आई बटन में उसका लिंक है, जाकर देख सकते हैं और आसानी से आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, क्योंकि Narayana Learning Institute जो है आपका एग्जाम साथी है। प्रश्न नंबर खा है जो है निम्नलिखित कवियों में से कौन सा प्रगतिवादी युग का कवि है। ठीक है, लेकिन इसमें से हमें कोई भी नहीं लग रहा है। ठीक है, जिससे आपको एक नंबर मिलने वाले हैं। लेकिन मैं आपको बता देता हूं कि प्रगतिवादी युग का कवि कौन-कौन है। तो शिवमंगल सिंह चौहान जैसे शिवमंगल सिंह सुमन जिन्हें कहते हैं, और डॉक्टर रामविलास शर्मा, नागार्जुन, त्रिलोचन रांगे, राघव, केदारनाथ अग्रवाल, पंत निराला, बालकृष्ण शर्मा नवीन। ठीक है, इस तरीके से जितने भी लेखक मैंने बताए ये हैं प्रगतिवादी युग के लेखक। इसमें से हमें कोई भी ऑप्शन सही नहीं लग रहा। अगर आपको लग रहा है तो कृपया कमेंट बॉक्स में बताएं कि हाँ सर ये लग रहा है। ओके, तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष है सन उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी में।
और द्विवेदी युग की रचना नहीं है। द्विवेदी युग की जो रचना है वो कामायनी नहीं है, क्योंकि कामायनी जो है छायावादी युग की रचना है। ओके, निम्नलिखित में से कौन सी कृति महाकाव्य नहीं है? ठीक है, तो इसमें से कौन हमें लग रहा मामा नहीं है, क्योंकि रामचरितमानस भी महाकाव्य है और साकेत भी महाकाव्य है, पद्मावत भी महाकाव्य है, तो हमें लग रहा है कि मामा जो है वो महाकाव्य नहीं है। प्रश्न नंबर तीन में आपसे पूछा जाएगा, दिए गए गद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए, जिसमें से आप सभी को मिलेगा टेन अंक। ओके, दस नंबर आप सभी को मिलेंगे। ओके, तो इसे अगर आपको नहीं ये समझ में आता है तो कृपया कमेंट बॉक्स में बताएं। मैंने एक अभियान चलाया था कि अगर आप किसी भी क्वेश्चन का कमेंट करते हैं, जो भी आप सभी को पढ़ने लिखने में दिक्कत होती है, तो कमेंट में बताएंगे, तो उसे मैं वीडियो के फॉर्मेट पर यूट्यूब चैनल पर अपलोड करूँगा और आपको समझाऊंगा। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इस तरीके के प्रश्न पूछे हैं कि गद्यांश का संदर्भ लिखना है और इस तरीके के जो है प्रश्न पूछे जाते हैं आप सभी से। ओके, तो आगे बढ़ते हैं। अब अगर आपने गद्य में अशोक का फूल नाम नामक पाठ सुना है तो ये तो आना ही है अशोक के फूल से। ओके, गद्य में अगर आप कुछ नहीं पढ़ते हैं, अगर आप एक ट्रिक है ये कि अगर आपने कुछ नहीं पढ़ा लेकिन गद्य में अशोक का फूल जो है उससे संबंधित जो है गद्यांश आएगा ही आएगा। इसमें भी वही पूछा है, जितने भी प्रश्न होते हैं अंश सहित व्याख्या, गद्य गद्यांश का संदर्भ लिखिए, व्याख्या लिखिए, और इस तरीके के प्रश्न जो होते हैं पूछे जाते हैं। लगभग पाँच प्रश्न पूछे जाते हैं और सभी जो होते हैं दो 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 अंक के होते हैं। अब इसी तरीके से जो प्रश्न नंबर चार होता है ये पद्यांश पर आधारित प्रश्न पूछे जाते हैं, जिसमें भी आपसे पांच प्रश्न पूछे जाते हैं और टोटल अंक मिलाकर दस अंक हो जाते हैं। ओके, ये लज्जाशीला पथिक महिला, इसे हमने पूरा एकदम डिटेल से डिस्कस किया है कि इसे आपको कैसे लिखना है, आपको जो है चैनल पर उसकी वीडियो मिल जाएगी। ओके, तो इसमें से वही उतने ही प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक है, पद्यांश की संदर्भ लिखिए और व्याख्या लिखिए, और इसमें से एक प्रश्न उठा लेगा जो भी अंडरलाइन में दिया होगा, होंठों की कमल, और ये सब हमने डिस्कस किया है। ओके, क्योंकि आप सभी लोग पढ़ना चाहते हैं तो आप Narayana Learning Institute जो है आपका एग्जाम साथी उसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। ओके, तो ये भी आपका दस अंक का हो गया, दो दो अंक मिलाकर सभी दो दो अंक के पाँच प्रश्न, यानी कि पाँच दूना दस अंक यहाँ से आप आ गए। ओके, इसे आपको एक स्ट्रेटेजी से पढ़ना होगा, तभी आप हंड्रेड मार्क गेन कर पाएंगे। जब ये वीडियो हंड्रेड लाइक पर पहुंच जाएगी, ठीक है, हंड्रेड लाइक पर पहुंच जाएगी तो मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। ओके, तो चलिए अब पढ़ते हैं इस पर, किस पर लेखक की साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी प्रमुख रचनाओं का उल्लेख कीजिए, जिसमें से आप सभी को तीन प्लस दो यानी कि पाँच अंक मिलेंगे। हमने सभी लेखकों का जो है, इनमें सभी लेखकों का जो है वीडियो अपलोड कर दिया है, वो भी कैसे कि आप कैसे लिख सकते हैं, कैसे आप बोर्ड एग्जामिनेशन में लिख सकते हैं और पाँच में से पाँचों अंक कैसे पा सकते हैं। ठीक है, कई बच्चे जो होते हैं वो गलत कर देते हैं कि कैसे लिखना है, उल्टी सीट जो है वीडियो देख लेते हैं और उन्हें पता नहीं रहता। ठीक है, तो आप जो है अपलोड है सारी वीडियो आप देख सकते हैं। हमने एक सौ आठ से एक सौ सात वीडियो लगभग अपलोड कर दी है अभी तक चैनल पर, तो आप जाकर देख सकते हैं। तो इसमें से जो है पद्यांश में से आपसे यानी कि कवियों का जो है जीवन परिचय वो भी पूछा जाएगा, जो पाँच नंबर का होगा। उसी तरीके से इसमें से हमने सभी का जो है जीवन परिचय अपने चैनल पर अपलोड कर रखा है। जब आप सभी ये वीडियो देखेंगे तो आप सभी को पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा कि हाँ, हमें बोर्ड एग्जामिनेशन में कैसे जो है किसी कवि या लेखक का जीवन परिचय लिखना है। ओके, अब प्रश्न नंबर छः जो है वो है बहादुर अथवा पंचलाइट की कहानी का उद्देश्य प्रकाश डालिए, पाँच नंबर मिलेगा।
इस सभी की जो है वीडियो अपलोडेड है, आप देख सकते हैं कि कैसे आपको लिखना है और कैसे पा सकते हैं, ठीक है। तो इन सभी का जो है अपलोड है, रश्मि रथी, मुक्ति यज्ञ, त्यागपथी, इस तरीके जितने भी हैं अपलोड हो रहे हैं, सत्य की जीत, ये सारी जो है अपलोड हो रही हैं वीडियो और अपलोड भी हैं इसमें आधे से ज़्यादा। खंड खा में जो है आपसे पूछा जाएगा संस्कृत गद्यांश का, ठीक है। संस्कृत गद्यांश का आपका संदर्भ सहित अनुवाद करना है, जिसमें से आपको दो प्लस पाँच अंक मिलेंगे संदर्भ के दो, और जब आप उसकी व्याख्या करेंगे यानी इसका जो अनुवाद करेंगे तो आपको पाँच नंबर यानी टोटल मिलाकर सात अंक उसमें से मिलेंगे। तो अगर इन सभी का चीज़ों का जो है हल जाना चाहते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें, ओके। तो इन सभी चीज़ें ऐसे आएगा आपको पद्यांश, जो संस्कृत का पद्यांश होता है उसमें से आपका एक श्लोक पूछ लेगा, उसका आपको संदर्भ सहित जो है हिंदी अनुवाद करना होता है, जिसमें से भी आपको सात अंक मिलेंगे। अब आपको ये चीज़ों, इन चीज़ों का मैं अर्थ बता रहा हूँ, ओके। जैसे कि यहाँ पर आपसे मुहावरा पूछा जाएगा एक प्लस एक दो अंक का, ओके। एक जो है आप उसका जब अर्थ लिखेंगे तो आपको मिलेगा, और जब उसका प्रयोग लिखेंगे तो उसका एक नंबर मिलेगा, ठीक है। यानी कि एक अर्थ लिखने का और एक प्रयोग लिखने का। कई लोग जो होते हैं डायरेक्ट प्रयोग लिखते हैं तो इसीलिए उनको एक नंबर मिलता है, और सारे में यही करते हैं, ठीक है। तो आप कृपया प्रयोग और उसका अर्थ दोनों लिखें। जैसे दाल में काला होना, ठीक है, यानी कि कुछ गड़बड़ होना, आप लिख सकते हैं इसका प्रयोग, अर्थ प्रयोग जो है। और प्रश्न नंबर दस है जो है संधि विच्छेद करना है आपको, सही विकल्प का चयन। तो तथापि का जो संधि विच्छेद होता है वो होता है तथा धन अपि, बी नंबर इसका सही आंसर है। परमेश्वर का संधि विच्छेद है परम धन ईश्वर, ठीक है, परम धन ईश्वर हो गया। गायक का संधि विच्छेद होता है गय धन अकह। और निम्नलिखित में से विभक्ति और वचन, तो आत्मनः में विभक्ति और वचन जो हो जाएगा पंचमी, पंचमी इसमें एक वचन हो जाएगा, ओके। पंचमी विभक्ति इसमें दो ऑप्शन सही हैं, ओके, इसमें दो ऑप्शन सही हैं। पहला जो है पंचमी विभक्ति एक वचन और पंचमी विभक्ति एक वचन, ये दोनों जो है सही आंसर हैं, ओके। और नाम नाम में कौन सी विभक्ति है, तो नाम नाम में जो है षष्ठी विभक्ति जो है बहुवचन है, ओके, षष्ठी विभक्ति बहुवचन है जो इसका नाम नाम विभक्ति और वचन में। तो ये सभी आपको पढ़ना होगा, इसके पर हमने वीडियो बना रखी है। अगर आप इसकी ट्रिक भी चाहते हैं तो भी आपके लिए मैं अवेलेबल हूँ, आपका भाई आपके साथ है, ओके। प्रश्न नंबर ग्यारह में शब्द युग्मों का सही अर्थ चयन करना है, तो वसन और व्यसन, वसन का मतलब वसन, वसन का मतलब वस्त्र, व्यसन का मतलब किसी चीज़ की आदत बन जाना, यानी कि इसका जो करेक्ट आंसर होगा सी नंबर वस्त्र और आदत है। और अंबुज और अंबुद, इसका मतलब होता है कमल और बादल, ओके, कमल और बादल इसका सही आंसर हुआ। और एक निम्नलिखित शब्दों में से एक शब्द के दो अर्थ लिखिए। तो एक शब्द के जैसे कि आप अगर अंबर लिखते हैं तो अंबर से वाला गाना सुने हैं कि अंबर से, इस तरीके आप याद करिए, अंबर से आई है कोई परी वो वाला, तो अंबर, अंबर मतलब आकाश हो गया, अंबर मतलब वस्त्र हो गया, ठीक है, तो ये अंबर का हो गया। और अगर आप नाग देखना, नाग, नाग का होता है सर्प, हाथी, इस तरीके के जो है आप किसी एक शब्द का इसमें से लिखना है, आप एक का लिखिए, ज़्यादा का ना लिखिए और आपकी समय की बचत होगी।
और इसमें से जो है आप एक चीज़ का जैसे कि एक शब्द लिखना है, वाक्यांश के लिए एक शब्द इसमें से लिखना है, तो जो आंखों के सामने है उसे कहते हैं प्रत्यक्ष। ओके, और जानने की इच्छा रखने वाला होता है जिज्ञासु, सी नंबर इसका सही आंसर है। उसके बाद इसमें देख लेते हैं किन्हीं दो को शुद्ध करना है, किन्हीं दो वाक्यों को आपको शुद्ध करना है। ओके, जैसे कि तुम कुर्सी पर बैठे हैं, तो ये कहाँ बन रहा है, तुम कुर्सी पर बैठे हो, ठीक है, तुम तो कुर्सी पर बैठे हैं, ये कहाँ बन रहा है यार, तो तुम तो कुर्सी पर बैठे हो, हो यहाँ पर है की जगह पर हो आ जाएगा। इन सरोवर में अनेकों कमल खिले हैं, तो इसका जो आंसर होगा इस सरोवर में अनेक कमल खिले हैं, इस सरोवर में अनेक, अनेकों की जगह पर अनेक हो जाएगा। और इस सम्मेलन में कवयित्री ने भाग लिया, सम्मेलन में कवयित्री ने भाग लिया, तो यहाँ पर कौ, कौयित्री, ओके यहाँ पर लिख देता हूँ कौयित्री, ओके वा पर जो होता मात्रा नहीं होगी कोई भी। कृपया अनुमोदन करने की कृपया करें, ये क्या आगे, या आप आगे कृपया लगाइए या पीछे ही लगाइए। ओके, तो कृपया अनुमोदन करें, ठीक है, या आप अनुमोदन करने की कृपा करें, आप कृपया आगे वाला हटा दीजिए। और वीर रस की परिभाषा, इससे ये सारी वीडियो वीर रस और श्लेष अलंकार और सोरठा छंद, इसकी वीडियो जो है अपलोडेड है, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी आपको मिल जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हैं, अच्छे तरीके से मैंने समझाया है। और तेरह नंबर में जो है आपसे प्रबंधक का आवेदन पत्र, इन चीज़ों पर आप, आप अभी जो है ध्यान मत दीजिए, इस पर वीडियो भी मैं पेपर तक बना दूंगा, ठीक है। तो आप सभी को मेन फोकस जो है उस पर करना है, अपने जो है समय पर बचत करने के लिए। और आप जो है आप अपना सिलेबस जो है उसे पहले कवर करिए, इससे तो बाद में आप कुछ भी इसमें बनाकर लिख सकते हैं, ठीक है। अगर आप शुरू में लिखें हैं प्रार्थना पत्र कुछ भी तो आप लिख सकते हैं। आपको निबंध लिखना है तो निबंध तो सभी लोग केवल बनाकर ही लिखते हैं, ओके, लेकिन इसकी जो ट्रिक होता है मैं बताऊँगा, ठीक है, इसी चैनल पर अपलोड करूँगा Narayana Learning Institute पर, जो आपको नम, नौ नंबर दिलाएगा। तो अगर आप इनमें से देश में बेरोजगारी, इसमें से आप किसी पर भी अगर आप चाहते हैं कि मैं इस पर निबंध पर वीडियो बनाऊं तो आप जल्द से जल्द ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक तक पहुंचाएं। ओके, तो आशा करता हूं कि आपको हंड्रेड नंबर मिलने की संभावना अब पक्की हो गई होगी। ओके, क्योंकि ऐसा तरीका जो है आपको कोई नहीं बताने वाला है। आशा करता हूँ ये वीडियो जो है आपको बहुत ही पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे। और Narayana Learning Institute जो है आपका एग्जाम साथी है और आपका भाई आपके साथ में है।